प्रशाद बनाने जा रहे हैं, आज के दिन इसे जरूर खाना चाहिए और इसे बनाकर आपको 5-10 मिनिट्स के लिए चंद्रमा की रोश्णी में रखके फिर ही स्वयम इसका प्रशाद लेना चाहिए तो उसके लिए हमने लिया है 5 तेबल स्पून्स शुगर, 2 तेबल स्पून्स ऑफ घी और 3-4 पिंच्छ ऑफ काली मिर्श का पाउडर तो इन तीनों को मिक्स करके आज हम 5-10 मिनिट्स के लिए चंद्रमा की रोश्णी में रखेंगे और फिर इसे प्रभु को भोग लगा के खालेंगे पाउडर लिया है, अगर काली मिर्श है तो आप 12-15 पीसे डाल सकते हैं तो यह अच्छे से मिक्स करके आज हमने रात को चंद्रमा की रोश्णी में 5-10 मिनिट्स इसे रख देना है फिर बाद में हम इसे ग्रहन करेंगे